Newton's forward interpolation formula में आगे जाने से पहले इंटरपोलेशन क्या है वो I think आप लोगों को पता होगा। अगर नहीं पता है तो उसके ऊपर एक ऑलरेडी वीडियो बना के रखा है, वो आप रेफ़र कर लेना, है ना। वो रेफ़र करने के बाद ही ये समझ में आएगा, ठीक है। सो वैसे तो दो तीन मेथड्स है, बट अभी हम यहाँ न्यूटन फॉरवर्ड इंटरपोलेशन मेथड के बारे में डिस्कशन करेंगे, ठीक है। अगेन आगे जाने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना, लाइक एंड शेयर भी करना। और ज़रूरी नहीं है कि ये ग्रेजुएशन लेवल के कोर्स के लिए ही है, हाँ चैनल, कोई भी मैथमेटिक्स के लिए है, चाहे वो कोई भी स्टैंडर्ड क्यों ना हो, कोई भी कोर्स क्यों ना हो, ठीक है। सो आपके सर्कल में मैक्सिमम सर्कुलेट करो, सब्सक्राइब करो, और जो भी डाउट्स आ रहा है रिगार्डिंग मैथमेटिक्स तो आप सॉल्व करवा सकते हो, ठीक है। ओके, सो टॉपिक पे आते हैं, Newton's forward interpolation फार्मूला, या फिर उसका और एक नाम है Gregory Newton's forward difference interpolation formula. वो मैं, मैं लिख नहीं रहा हूँ, फुल नेम ऐसा है, Gregory Newton's forward interpolation formula, ठीक है। शॉर्ट फॉर्म अगर लिख दूँ तो Gregory Newton's forward interpolation formula, G N F I F, ठीक है। सो ग्रेगरी एंड न्यूटन ये दोनों ने साथ में मिलके डेवलपमेंट किया होगा, इसलिए ग्रेगरी न्यूटन और फॉरवर्ड इंटरपोलेशन इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि फॉरवर्ड डिफरेंस यहाँ कैलकुलेट करेंगे। अब फॉरवर्ड डिफरेंस क्या है वो पहले देख लेते हैं, है ना, उसके बाद इंटरपोलेशन। सो मेन जो वर्ड पे हम यहाँ देखने वाले हैं वो है forward, forward difference, forward difference. Symbolically हम इसको ये ट्रायंगल, है ना, तो इसका मतलब ही होता है फॉरवर्ड डिफरेंस, ठीक है। अब फॉरवर्ड डिफरेंस डिफाइन करने से पहले हम, हमारे पास डेटा किस तरीके का होगा जिसको हम हैंडल करना चाहते हैं, तो एक एक सैंपल पीस बता देता हूँ, ठीक है। वैसे तो इंटरपोलेशन डिस्कशन में हमने एग्जाम्पल लिया ही है, तो वो आप प्रीफर कर सकते हो। सो मैं यहाँ डिजिट नहीं ले रहा हूँ, सिंबॉलिकली लिख रहा हूँ, ठीक है। सो जो भी डेटा हमारे पास है, यहाँ एक्स का डेटा होगा, यहाँ वाई का डेटा होगा, और ये जो फर्स्ट डेटा दिया है उसको हम इनिशियल डेटा या एक्स ज़ीरो बोल सकते हैं, वाई ज़ीरो बोल सकते हैं, पहला डेटा। फिर नेक्स्ट डेटा होगा उसको हम बोलेंगे X one Y one, next होगा उसको हम बोलेंगे एक्स टू वाई टू। ऐसे तो बहुत सारे डेटा दिया होगा, है ना, बट यस लास्ट डेटा उसको हम क्या बोलेंगे, एक्स एन वाई एन।
ठीक है। सो कितना डेटा दिया है उस पर वेरी करेगा, बट मेन वाइल डेटा जो भी है उसको सिंबॉलिकली हम ऐसे लिख सकते हैं। ओके, अब Newton's Forward Interpolation में अगर हम डिस्कशन कर रहे हैं तो यहाँ गैप इक्वल होगा, यानी कि आप x one minus x zero करेंगे तो जो गैप मिलेगा same gap x two minus x one करने से भी मिल जाएगा, same gap x three minus x two करने में भी मिलेगा, और वो जो सेम गैप होता है उसको हम बोलते हैं एच। ठीक है, तो इसका मतलब यहाँ गैप मेंटेन होता होगा तो ही हम Newton's Forward Interpolation अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज नहीं कर सकते जैसे, है ना। ओके, अब, अब उसको एक मैं, अ, अगर ये टेबल समझ में नहीं आ रहा है या सिंबॉलिकली थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा है तो उसको, अ, प्रैक्टिकल लाइफ से मैं कनेक्ट कर रहा हूँ, ध्यान से देखें। ठीक है, मान लेते हैं ये हम है, है ना, ये जो एक्स है वो हम है, रफ पिक्चर बना देता हूँ। ओके, अब हम वॉकिंग स्टार्ट करते हैं, है ना, पद यात्रा पे निकल जाते हैं। ओके, सो पहला स्टेशन है हमारा एक्स जीरो, वाई जीरो को तो मान लो ये तो क्या है, छोड़ दो अभी, है ना, तो वाई के बारे में अभी हम नहीं देख रहे हैं, जस्ट एक्स के बारे में। ओके, तो ये हमारा ट्रैवलिंग रूट है, बट हमने ट्रैवलिंग रूट ऐसा सिलेक्ट किया है कि हर एक स्टॉप, ये सारे हमारे स्टॉप्स है, हर एक स्टॉप इक्वल डिस्टेंस के बाद है, सपोज टेन टेन किलोमीटर्स, है ना। तो एक्स जीरो से हम स्टार्ट करते हैं, फिर टेन किलोमीटर के बाद जो भी आएगा वहाँ हम रुक जाएँगे, होल्ड करेंगे। फिर वहाँ से जब स्टार्ट करेंगे टेन किलोमीटर के बाद जो भी स्टॉप आएगा वहाँ हम रुक जाएँगे, है ना। तो मैं ए एच को मैं टेन किलोमीटर ले रहा हूँ, ध्यान से देखना, टेन किलोमीटर ले रहा हूँ, है ना। दस दस किलोमीटर बाद मेरा वोल्ट आएगा। I hope समझ में आ रहा होगा, ठीक है। ओके, अब मेनली हम देखना ये चाहते हैं फॉरवर्ड डिफरेंस है क्या, है ना। तो फॉरवर्ड डिफरेंस का मतलब ये होगा कि हम इस साइड मुंह रख के खड़े हैं, है ना, आगे की साइड, हमारी ट्रैवलिंग यहाँ से स्टार्ट हुई, हम इस जा रहे हैं, तो फॉरवर्ड का मतलब हमारा इस साइड ही होगा। तो इस साइड मुंह करके हम सपोज यहाँ खड़े हैं, सपोज हम यहाँ खड़े हैं, और फॉरवर्ड डिफरेंस का मतलब इस साइड का डिफरेंस हमें मेजर करना है। और अब डिफरेंस का मतलब भी आपको पता ही होगा, बड़े नंबर में से ही छोटा नंबर सब्ट्रैक्ट करते हैं, है ना। फॉर एग्जांपल एक डेटा है सेवन, दूसरा डेटा है फाइव, हमें डिफरेंस फाइंड करना है, तो फाइव माइनस सेवन नहीं करेंगे हम, क्योंकि वो नेगेटिव आंसर मिल जाएगा, फिर वो मॉड्यूलस लेना पड़ेगा, डिफरेंस तो मिलेगा। बट ज़्यादातर हम क्या करते हैं, बड़े नंबर में से छोटा नंबर सब्ट्रैक्ट करते हैं, यानी कि सेवन में से फाइव को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, तो आपको डिफरेंस मिल जाएगा, ठीक है। सो डिफरेंस फाइंड करने का तरीका जो मोस्ट कॉमन है वो क्या है, बड़े नंबर में से छोटे नंबर को हम सब्ट्रैक्ट करते हैं, ठीक है। सो यहाँ भी हम वही पैटर्न यूज करेंगे। ओके, सो यस, हम यहाँ खड़े हैं और हमें चाहिए फॉरवर्ड डिफरेंस, आगे का डिफरेंस चाहिए, तो ऑब्वियसली इसके बीच का ही हम ढूंढेंगे, है ना, क्योंकि यहाँ खड़े हैं और आगे का डिफरेंस चाहिए, तो X two and X one का बीच का डिफरेंस हम फाइंड करेंगे, है ना। तो ऑब्वियसली हम इस साइड जा रहे हैं तो ये वैल्यू छोटी होगी, सपोज ये टेन किलोमीटर है तो ये ट्वेंटी किलोमीटर होगा, है ना, क्योंकि गैप हमने टेन किलोमीटर रखा है। तो आगे का जो गैप है उसमें से ही पीछे का गैप हम सबट्रैक्ट करेंगे, यानी कि X two minus X one ही करना पड़ेगा, X two minus X one ही करना पड़ेगा, X one minus X two नहीं करेंगे हम। क्लियर? ओके, सो ये मिल गया फॉरवर्ड डिफरेंस, बट कहाँ खड़े होके आपने फाइंड किया? एक्स वन पे, इसीलिए हमने एक्स वन पे खड़े होके फॉरवर्ड डिफरेंस, ये सिंबल है, हाँ, पूरा लिखना नहीं है इसलिए ये सिंबल है। तो इसका मतलब ये होगा एक्स वन पे खड़े होके आपने आगे का डिफरेंस देखा तो क्या मिला, X two minus X one. ठीक है, I hope समझ में आ रहा होगा। ठीक है, ओके, बट यस, डिफरेंस हमें एक्स में नहीं करना होता, वाई में ही करना होता है। ठीक है, इसीलिए जस्ट मैं ये समझाने के लिए ये बता रहा था, अदरवाइज डिफरेंस सारे के सारे हमें वाई में चाहिए। ठीक है, सो डेल्टा वाई वन चाहिए तो क्या करना पड़ेगा, Y two minus Y one, क्योंकि वाई वन पे तो हम खड़े हैं और फॉरवर्ड का मतलब आगे देखना है, आगे देखोगे तो आपको टू दिखाई देगा, टू में से वन सब्ट्रैक्ट करो, है ना। सिमिलरली चलो अभी थोड़ी प्रैक्टिस कर लेते हैं। मान लो हमें वाई थ्री चाहिए, डेल्टा वाई थ्री का मतलब होगा forward difference of Y three, यानी कि वाई थ्री पे हम खड़े हैं तो आगे देखोगे तो आपको वाई फोर दिखेगा, उसमें से वाई थ्री को निकाल दो। क्लियर? I hope procedure समझ में आ रही होगी, है ना। सपोज हमें वाई सेवन फाइंड करना है तो वाई सेवन के आगे देखो क्या दिखाई देगा, वाई एट दिखाई देगा, उसमें से वाई सेवन निकाल दो। तो कोई भी, कोई भी डेटा के लिए हम डिफरेंस कैलकुलेट कर सकते हैं, है ना। तो इसको बोलते हैं फर्स्ट फॉरवर्ड डिफरेंस। मैं जस्ट लिख दूँ हूँ शॉर्ट फॉर्म में, फुल फॉर्म नहीं लिख रहा हूँ। फर्स्ट फॉरवर्ड डिफरेंस, या फिर जस्ट उसको डेल्टा से भी डिनोट कर सकते हैं, है ना। बट जरूरी ना फर्स्ट, सेकंड भी फाइंड कर सकते हैं। तो सेकंड डिफरेंस क्या होगा, मैं यहाँ लिख रहा हूँ, ठीक है। सो सेकंड डिफरेंस का मतलब होगा स्क्वायर, है ना? स्क्वायर का मतलब सेकंड डिफरेंस। ओके, सपोज मुझे चाहिए वाई थ्री, वाई थ्री का सेकंड डिफरेंस चाहिए, तो मेनली पहले सेकंड डिफरेंस है उसको भूल जाओ, डिफरेंस तो है ना, फॉरवर्ड डिफरेंस तो है ना। तो वाई थ्री के आगे देखो तो आपको क्या दिखाई देगा, वाई फोर, उसमें से हमें क्या निकालना पड़ेगा, वाई थ्री। बट यहाँ हमारे पास दो है, डबल डिफरेंस है, तो एक तो लेस होगा। देखो यहाँ डिफरेंस था तो यहाँ नहीं था, तो एक तो लेस हो रहा है, तो यहाँ टू है तो यहाँ वन आएगा, फर्स्ट डिफरेंस आएगा, एक डिफरेंस कम होगा, है ना। तो दो डिफरेंस में से एक डिफरेंस हमने फाइंड कर लिया, बट स्टिल एक अभी बाकी है, है ना। सेम लॉजिक फिर से अप्लाई करो। सो इसके लिए अगर हम बात कर रहे हैं तो वाई फोर के आगे कौन होगा, वाई फाइव, उसमें से वाई फोर निकाल देंगे, है ना। तो इसका डेटा मिल गया। फिर माइनस साइन, अब इसका डेटा फाइंड कर लेते हैं, है ना। सो वाई थ्री के लिए फॉरवर्ड, यानी कि वाई थ्री के आगे कौन होगा, वाई फोर, उसमें से हम वाई थ्री को निकाल देंगे। अभी अगर हम ब्रैकेट ओपन कर रहे हैं तो ये होगा Y five minus Y four, ये भी माइनस वाई फोर, और ये minus minus plus Y three होगा। अगर थोड़ा सा सिंप्लीफाई करें तो ये minus Y four minus Y four को अगर मर्ज कर दे तो वाई फाइव तो सिंगल है, बट ये टू टाइम्स हो जाएगा negative, minus two Y four और प्लस वाई थ्री, ठीक है। So double forward difference of Y three क्या हो जाएगा, Y five minus two Y four plus Y three. तो ये पूरी प्रोसीजर फॉलो करनी पड़ेगी, डायरेक्ट आप नहीं लिख सकते। क्लियर? I hope समझ में आ रहा होगा, है ना। सिमिलरली थर्ड डिफरेंस फाइंड करना है तो अभी कर सकते हैं, इसको हम बोलते हैं सेकेंड फॉरवर्ड डिफरेंस, है ना। सिमिलरली थर्ड फॉरवर्ड डिफरेंस भी तो फाइंड कर सकते हैं, तो यहाँ क्या आएगा, क्यूब, है ना। मैं वही डेटा ले लेता हूँ, सो थोड़ा आसान हो जाए। सो क्यूब वाई थ्री, नहीं वो तो नहीं, फिर से ही करना पड़ेगा। सो वाई थ्री ले लेता हूँ, नो प्रॉब्लम, जरूर नहीं वाई थ्री लो, वाई फाइव तो लिख सकते हैं, कुछ भी लिख सकते हैं इन शॉर्ट। ओके, सो पहले क्या करेंगे हम, क्यूब को थोड़ी देर के लिए भूल जाएँगे, है ना। तो वाई फाइव है इसका फॉरवर्ड डिफरेंस, तो वाई फाइव के आगे हो कौन होगा, वाई सिक्स, उसमें से हम निकालेंगे वाई फाइव को। अब थ्री था, एक कम करेंगे, यानी कि सेकंड सेकंड डिफरेंस रहेगा, ठीक है। आगे फिर अब सेकंड डिफरेंस है ना, तो उसके भी टू भूल जाओ, तो फॉरवर्ड डिफरेंस वाई सिक्स, तो वाई सिक्स के आगे कौन होगा, वाई सेवन, उसमें से हम वाई सिक्स को निकालेंगे, बट दो पावर था इसलिए एक पावर तो रहेगा, एक कम होगा।
ठीक है, फिर ये माइनस साइन, फिर इसके लिए अगेन टू को हाइड कर देते हैं थोड़ी देर के लिए, तो Y five, Y five, Y five का आगा कौन, आगे वाला कौन होगा, Y six minus Y five करेंगे, दो पावर था एक पावर रहेगा, ठीक है। सिमिलरली इसको और सिंप्लीफाई मैं नहीं कर रहा हूँ, but again first forward difference आप अप्लाई कर सकते हो, तो ऐसे आपको थर्ड डिफरेंस भी मिल जाएगा। अब क्वेश्चन ये है कि ऐसे कितने डिफरेंस मिलेंगे और इतनी ही कैलकुलेशन, कितनी कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। देखो ना, अभी तो आंसर नहीं मिला है थर्ड डिफरेंस का, अभी ये उसमें फर्स्ट डिफरेंस फिर से अप्लाई करेंगे, यहाँ Y eight minus Y seven seven so so N, फिर हम ब्रैकेट ओपन करेंगे, जो प्लस हो रहा है प्लस करेंगे, माइनस हो रहा है माइनस करेंगे, फिर जाके एक बड़ा सा एक्सप्रेशन मिलेगा, है ना। तो ऐसे तो और, और ज़रूरी थोड़ा ही कि थर्ड डिफरेंस पे ख़त्म हो जाएगा, फोर्थ डिफरेंस भी तो फाइंड करना पड़ेगा, सिक्स्थ डिफरेंस भी तो फाइंड करना पड़ेगा, है ना। तो ऐसे ही डिफरेंस फाइंड करने में तो बहुत दिक्कत हो जाएगी, तो इसीलिए हम बना देंगे फॉरवर्ड डिफरेंस टेबल। एग्जाम्पल में हम ऐसे रैंडम नहीं फाइंड करेंगे, ठीक है। सो, मैं यहाँ फॉरवर्ड डिफरेंस टेबल कैसे बनेगा वो दिखा रहा हूँ, ध्यान से देखना, और एग्जाम्पल में हम यही टेक्निक यूज करेंगे। So forward difference difference table, अब टेबल बना देंगे ना तो जो भी डिफरेंस चाहिए, जिसका भी डिफरेंस चाहिए, सब कुछ यहाँ मिल जाएगा, ठीक है। बट ध्यान से देखना टेबल बनेगा कैसे। ओके, हमें जस्ट करना क्या है, ये जो x and y का डेटा हमारे पास है, मैं फिर से बता दूं कि हर एक एग्जांपल में हमारे पास ऐसा x and y का डेटा होगा। हमें जस्ट उसको क्या करना है, ये जो हॉरिजॉन्टल फॉर्म में टेबल दिया है उसको हमें वर्टिकल में अरेंज कर देना है, ठीक है। यानी कि यहाँ एक्स ज़ीरो का डेटा, यहाँ वाई ज़ीरो का डेटा, फिर उसके बाद next data X one Y one होगा, बट ये एक, एक गैप रखेंगे, हाँ वन लाइन में लिखेंगे, फिर वन गैप, फिर यहाँ एक्स वन का डेटा, यहाँ एक्स टू का, सॉरी वाई वन का डेटा, हाँ वाई वन का डेटा। सिमिलरली यस, यहाँ एक्स टू, यहाँ वाई टू, यहाँ एक्स थ्री, यहाँ वाई थ्री। अब बहुत बड़ा टेबल ना बन जाए इसलिए मैं लिमिटेड डेटा रखता हूँ एक्स थ्री वाई थ्री तक, ठीक है। ओके, सो ये बन गया हमारा टेबल। बट याद रहे एक लाइन ब्लैंक रखनी है, दो डेटा के बीच में एक लाइन ब्लैंक रखनी है, ठीक है। ओके, अब यहाँ मैं फर्स्ट फॉरवर्ड डिफरेंस लिख रहा हूँ, फर्स्ट फॉरवर्ड डिफरेंस, या ऐसा क्यों लिखे, जस्ट ऐसा कर दो ना, है ना, सिंगल पावर, तो ये फर्स्ट फॉरवर्ड डिफरेंस तो हो गया। ओके, अब करना क्या है हमें ध्यान से देखना, y one minus y zero करना है, इसमें से इसको निकालना है। सो ये मिलेगा हमें delta y zero, delta y zero, है ना, क्योंकि यहाँ खड़े खड़े हम देखेंगे तो नेक्स्ट वैल्यू कौन होगी, वाई वन, वाई वन में से वाई ज़ीरो निकाल दो, तो हम खड़े हैं यहाँ, है ना, आगे की वैल्यू निकाल रहे हैं, आगे की वैल्यू में से निकाल रहे हैं, सो डेल्टा वाई ज़ीरो होगा। सिमिलरली वाई टू में से वाई वन निकाल दो तो आपको मिलेगा delta y one. Similarly y three में से वाई टू निकाल दो, आपको मिलेगा डेल्टा वाई टू। तो ये सारे फर्स्ट डिफरेंस मिल रहे हैं और तीन ही पॉसिबल है, वो तीनों यहाँ टेबल में मिल जाएंगे, ठीक है। फिर सेम पैटर्न नेक्स्ट, यानी कि second forward difference delta square find करना है, तो पैटर्न वही होगी, इसमें से ही इसको निकालेंगे, बट हम यहाँ खड़े हैं, इसके आगे की वैल्यू में से निकाल रहे हैं, इसलिए ये होगा डेल्टा स्क्वायर वाई ज़ीरो, ठीक है। अब इसमें से इसको निकाल रहे हैं, सो ये होगा delta square y one. And finally हम इसमें से इसको निकाल देते हैं तो ये मिलेगा डेल्टा क्यूब वाई ज़ीरो। ये है हमारा थर्ड डिफरेंस, और थर्ड डिफरेंस पे टेबल ख़त्म, ट्रायंगल शेप बनेगा पूरा। थर्ड डिफरेंस पे टेबल ख़त्म, है ना, क्योंकि यहाँ लिमिटेड डेटा था, अगर और ज़्यादा डेटा होता तो और आगे हम जा सकते हैं, fourth difference, fifth difference, sixth difference तक, बट जितने भी डिफरेंस अवेलेबल होंगे सारे के सारे टेबल में हमें मिल जाएंगे, ठीक है। ओके, अब नंबरिंग भी अगर आप देखो ना तो देखो यहाँ ज़ीरो था, यहाँ ज़ीरो है, यहाँ ज़ीरो है, यहाँ ज़ीरो है, इंडेक्स की बात कर रहा हूँ सफिक्स में, यहाँ वन है, यहाँ वन है, यहाँ वन है, टू टू थ्री थ्री, यानी कि इंडेक्स ऐसे ट्रैवलिंग करते हैं, है ना। देखो इस वाई के यहाँ एक्स को हमारे कुछ काम का ही नहीं है, है ना। सो ज़ीरो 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 सारे यहाँ ही आएंगे, वन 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 सारे यहाँ आएंगे, टू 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 यहाँ आएगा, थ्री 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 यहाँ आएगा। तो जो पैटर्न बन रही है वो इस टाइप का एरो होगा, डाउनवर्ड, है ना। फॉरवर्ड डिफरेंस टेबल में जो नंबर्स की पैटर्न है वो डाउनवर्ड होगी, और न्यूटन, क्योंकि हम Newton's Forward Interpolation फार्मूला की बात करना चाहते हैं यहाँ, तो यहाँ हम ये सारा डेटा यूज़ करेंगे। सो इसको सर्कल भी कर देंगे, इसकी ज़रूरत पड़ेगी हमें फार्मूला में कैलकुलेशन में, जो कि अब अभी हमें लिखने वाले हैं, ठीक है। तो ये सारा डेटा फार्मूला में डाल के हम कोई भी डेटा कैलकुलेट कर सकते हैं। चलो तो अब जल्दी से बता देते हैं कि फार्मूला क्या है, ठीक है। ओके, सो अभी क्लाइमैक्स शुरू हो रहा है, है ना, कि न्यूटन फॉरवर्ड इंटरपोलेशन फार्मूला है क्या। सो मैं पहले नाम लिख देता हूँ, Newton's Forward Interpolation formula. Okay, so formula यहाँ होगी y of x के लिए। इसका मतलब ये हुआ कि कोई भी मिसिंग ईयर आपको दे देंगे, है ना। अगर हम प्रीवियसली जो डिस्कशन किया था पॉपुलेशन इन ईयर की बात करें तो, तो मिसिंग ईयर दे देंगे, आपको पॉपुलेशन फाइंड करनी है, या इन भी एक्स दे देंगे, वाई आपको फाइंड करना है। तो इसका मतलब एक्स आपके पास है, फाइंड क्या करना है, वाई, वो कैसे मिलेगा। So formula specific pattern follow कर रही है। सो मैं जस्ट फार्मूला यहाँ पूरा लिख रहा हूँ, आपको जस्ट ध्यान से देखना है कि कौन सी पैटर्न में हम जा रहे हैं। सो सबसे पहले आएगा y zero plus r into delta y zero plus r into r minus one upon two factorial delta square y zero plus, अभी यही पैटर्न आगे जाएगी, r into r minus one into r minus two upon three factorial delta cube y zero, है ना, प्लस अभी r r minus one r minus two के बाद r minus three, so r r minus one r minus two r minus three, one two three four term हुई है, इसलिए फोर फैक्टोरियल से डिवाइड करेंगे और डेल्टा रेस टू भी फोर आएगा, delta raise to four y zero. And आगे लिखना है तो लिख भी सकते हैं, बट क्योंकि ये एंडलेस प्रोसेस है, ठीक है। सो ये पैटर्न को फॉलो करना है, आर फिर पहले आर नहीं आएगा, फिर r, r r minus one, r r minus one, r minus two, so and so on. फिर डेल्टा का पावर, यहाँ डेल्टा आएगा ही नहीं, फिर सिंगल पावर डेल्टा का, फिर double power, triple power, fourth power, है ना। तो पर्टिकुलर पैटर्न थ्रू फार्मूला आप आराम से लिख सकते हो। बट हाँ, क्वेश्चन ये होगा, ये आर क्या है, डेल्टा क्या है, वो तो सब यहाँ देखो मैंने इसलिए हाईलाइट किया था। देखो यहाँ वाई जीरो की वैल्यू चाहिए, ये फर्स्ट सर्कल से मिल जाएगी। फिर नेक्स्ट टर्म में डेल्टा वाई जीरो चाहिए, यहाँ से मिलेगी। नेक्स्ट टर्म में डेल्टा स्क्वायर वाई जीरो चाहिए, यहाँ मिलेगी। नेक्स्ट टर्म में डेल्टा क्यूब वाई जीरो चाहिए, यहाँ मिलेगी। और अगर ज़्यादा डेटा है तो नेक्स्ट हमें डेल्टा फोर भी मिलेगा, वो यहाँ से मिलेगा, ठीक है। तो इनफैक्ट फार्मूला में जो भी ये डेल्टा डिफरेंस वाली फॉर्म टर्म्स चाहिए, वो सारी टर्म्स हमें टेबल में से मिल जाएगी, है ना। अब अननोन कौन रहा, आर, ये सब तो मिल गया। अभी आर आर मिल जाता है तो r r minus one, r minus two, r minus three सब कुछ मिल जाएगा, है ना। तो यहाँ डिक्लेयर कर देते हैं where what is r, Where r is x minus x zero by h, x minus x zero by h. अब देखो x का मतलब क्या हुआ, जिसको आप ढूंढना है, x आपको दे देंगे, y ढूंढना है, तो ये x already आपको दिया होगा। X zero का मतलब क्या होगा, x का जो फर्स्ट डेटा टेबल में से मिलेगा, है ना, x का फर्स्ट डेटा टेबल में से मिल जाएगा, वो है हमारा एक्स ज़ीरो। और h क्या है, वो x का गैप है ना, x में कितना गैप है वो आप जस्ट ऑब्जर्वेशन से कैलकुलेट कर सकते हो, या इसमें से ये सब ट्रैक करो, इसमें से ये सब ट्रैक करो, इसमें से ये सब ट्रैक करो, सेम मिलना चाहिए। तो जो सेम डिस्टेंस मिल रहा है वही है हमारा h। तो ये सब तीनों वैल्यू इसमें डाल दो, आपको r मिलेगा, वो r आप यहाँ यूज़ करो तो जो भी मिसिंग डेटा है वो मिल जाएगा, ठीक है। सो ये था इंट्रोडक्शन जस्ट, हाँ, Newton's Forward Interpolation फार्मूला का। अभी आ, या ट्राई करेंगे एक एग्जांपल सॉल्व करने की, बट ये वीडियो में नहीं, नेक्स्ट वीडियो में, या फिर आपके पास कोई पर्टिकुलर एग्जांपल है तो आप भेज सकते हो, है ना, हम उसको सॉल्व करके आपको दे देंगे, ठीक है। सो ये जस्ट इंटरपोलेशन की एक फार्मूला थी Newton's फॉरवर्ड, ऐसी तो बहुत सारी है, ओके। सो उसके बारे में डिस्कशन करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में, ओके। सो यहाँ ख़त्म।